अस्सलाम वालेकुम बेटा, कैसे हैं आप सब। आज हमारा रे ऑप्टिक्स पर तीसरा लेक्चर होगा। इस लेक्चर में हमने कौन-कौन से पॉइंट्स को डिस्कस करना है, पहले उनका ओवरव्यू कर लेते हैं। Introduction to spherical mirrors, rules for image formation, image formed by concave mirror and similarly image formed by convex mirror, mirror formula and sign convention and finally ray diagrams. ये सारे पॉइंट्स आज के लेक्चर में अंडर डिस्कशन आएंगे। तो आइए बेटा स्टार्ट करते हैं। अभी तक हमने प्लेन मिरर और उसकी इमेज फॉर्मेशन को समझा है, तो आज हम स्फेरिकल मिरर, जिसको हम कर्व्ड मिरर भी बोलते हैं, इसको समझेंगे। ये कैसे इमेज बनाता है, हमने इमेज फॉर्मेशन के लिए रे डायग्राम्स और फार्मूले कैसे यूज़ करने हैं, इन सारी बातों को हम जो है अच्छे तरीके से समझेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं कि स्फेरिकल मिरर है क्या। A reflecting surface which is a part of hollow sphere is called spherical mirror. बेटा कोई रिफ्लेक्टिंग सरफेस जहाँ से रिफ्लेक्शन हो और वो पार्ट हो होलो स्फीयर का, कोई खाली होलो स्फीयर का हिस्सा जहाँ से रिफ्लेक्शन हो, तो फिर हम उसको स्फेरिकल मिरर बोलते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर देखोगे कि ये एक होलो स्फीयर है, ठीक है, घड़े की तरह ये एक होलो स्फीयर है। घड़ा मिट्टी का होता है, ये आप समझ लो कि ग्लास का बना हुआ है, और इसका ये एक पार्ट, ठीक है, ये एक पार्ट है इस होलो स्फीयर का। तो किसी भी होलो स्फीयर का ये जो पार्ट है इसको हम मिरर बोलते हैं, ठीक है। तो बिल्कुल सिंपल है कि reflecting surface of a hollow sphere is called mirror. समझ में आ गया। अब हमने ये देखना है कि मिरर दो किस्म के होते हैं। There are two types of spherical mirrors. एक बेटा कॉनकेव मिरर और एक होता है कॉन्वेक्स मिरर, ठीक है। अब इन दोनों में क्या फ़र्क है? A spherical mirror whose reflecting surface faces toward the center of the sphere is called concave mirror. बेटा ये जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस होता है ना, ये जो मिरर होता है, इसके दो सरफेस होते हैं, ठीक है। देखो एक इधर वाला और एक इधर वाला। इनमें से हम एक सरफेस को रफ कर देते हैं और दूसरे को हम स्मूथ करके रिफ्लेक्शन करवाते हैं। तो अगर किसी मिरर का रिफ्लेक्टिंग सरफेस होलो स्फीयर के सेंटर की तरफ हो, जैसे कि ये वाला जो मिरर है इसका ये जो सरफेस है ये रिफ्लेक्टिंग है और ये देखो सेंटर की तरफ है, तो फिर ऐसा मिरर कॉनकेव मिरर होता है। और अगर बेटा रिफ्लेक्टिंग सरफेस सेंटर की तरफ ना हो तो फिर हम ऐसे मिरर को कॉन्वेक्स मिरर बोलते हैं। तो देखो ये जो धागे धागे हैं या थ्रेड्स हैं ये रफनेस है और ये जो लाइन है ये रिफ्लेक्टिंग सरफेस है। इसका रिफ्लेक्टिंग सरफेस फेस करता है सेंटर की तरफ, तो ये कॉनकेव। और बेटा इसका रिफ्लेक्टिंग सरफेस जो है ये सेंटर से अवे है, तो ये कॉन्वेक्स मिरर। समझ में आया? यहाँ पर भी देखें कि ये देखो कि रिफ्लेक्टिंग सरफेस जो है ये अंदर की तरफ है, यानी ये फेस करता है सेंटर ऑफ द स्फीयर। इसको गोल करोगे तो सेंटर तो बेटा यहाँ पर बनेगा, ठीक है। तो ऐसे मिरर को हम क्या बोलेंगे? Concave mirror. और अगर रिफ्लेक्टिंग सरफेस जो है वो अवे फ्रॉम द सेंटर जो है वो फेस करता है, यानी ये देखो इसको गोल करोगे तो सेंटर तो यहाँ पर बनेगा, लेकिन रिफ्लेक्टिंग सरफेस जो है ये अवे फ्रॉम द सेंटर है, ठीक है। तो ऐसे कर्व्ड मिरर को हम क्या बोलेंगे? Convex mirror. समझ में आ गया? यहाँ पर भी देखो और यहाँ पर भी देखो, ठीक हो गया। तो Spherical Mirror क्या है और इसके दो टाइप्स जो हैं वो कैसे होते हैं, अभी तक आपने ये देखा। बेटा अब हम क्या करेंगे कि कुछ टर्म्स की स्टडी करेंगे जो Spherical Mirrors में यूज़ होते हैं, ठीक है। इनको पहले देख लेते हैं ताकि आगे हमें आसानी हो जाए। तो सबसे पहला जो टर्म है वो है centre of curvature. Centre of curvature. The centre of curvature of a spherical mirror is the central point of the hollow sphere of which mirror is a part. ठीक है, जिस मिरर का पार्ट हमने निकाला है, ठीक है, सॉरी, जिस स्फीयर का हमने पार्ट निकाला है ना, मिरर बनाया है जिसमें से, उस स्फीयर का जो सेंटर होता है उसको हम क्या बोलते हैं? Centre of curvature. यहाँ पर देखो ये एक होलो स्फीयर था, इसमें से हमने ये जो यहाँ पर बोल्ड है, ये डार्क, ये मिरर है, ये मिरर निकाला है। तो ये जो मिरर जिस होलो स्फीयर में से हमने निकाला है उसका जो सेंटर है ये, इसको हम क्या बोलेंगे? Centre of curvature. ठीक है, इसके बाद बेटा पोल। पोल क्या होता है? ये जो मिरर है इसका सेंटर, इसको हम पोल बोलते हैं। स्फीयर के सेंटर को हम सेंटर ऑफ कर्वेचर और इसको सी से जाहिर करते हैं, और इस मिरर के सेंट्रल पॉइंट को हम पोल बोलते हैं और इसको हम पी से जाहिर करते हैं। The pole of the sphere The pole of the spherical mirror is the central और middle point of the spherical mirror. It is represented by the letter capital P. समझ में आया? इसके बाद रेडियस ऑफ कर्वेचर, जिस स्फीयर में से ये मिरर निकला है उसके रेडियस को हम रेडियस ऑफ कर्वेचर बोलते हैं। या फिर आप ऐसे बोलो कि सेंटर ऑफ कर्वेचर से लेकर पोल तक का जो डिस्टेंस होता है इसको हम रेडियस ऑफ कर्वेचर बोलते हैं। The radius of curvature of the spherical mirror is the radius of the hollow sphere of which mirror is a part. या in other words it is the distance between the centre of the curvature and pole of the mirror and it is represented by R. ठीक हो गया बेटा। इसके बाद हम देखेंगे कि प्रिंसिपल एक्सिस, यहाँ पर ये जो प्रिंसिपल है इसकी स्पेलिंग थोड़ी गलत है, ये आप करेक्ट कर लीजिएगा। यहाँ पर प्रिंसिपल पी ए एल होगा। तो बेटा प्रिंसिपल का मतलब होता है मेन। तो प्रिंसिपल एक्सिस क्या होती है कि वो हॉरिजॉन्टल लाइन जो सेंटर ऑफ कर्वेचर और पोल को मिलाती है, यानी principal axis of the spherical mirror is the line passing through the centre of curvature and pole of the mirror. ठीक है, तो ये चार टर्म्स अभी तक आपने देखे। इसके अलावा होता है अपर्चर। अपर्चर मिरर में भी होती है, लेंस में भी होती है। An aperture of the mirror और lens is a point और area from which the reflection of light actually happens. यानी मिरर का वो हिस्सा या वो पार्ट जहां से एक्चुअल रिफ्लेक्शन हो, ठीक है, इसको हम क्या बोलते हैं? अपर्चर। वैसे अपर्चर का मतलब क्या होता है? सुराख, जगह, एरिया। हम अपर्चर को डायामीटर भी बोलते हैं। तो मिरर का जो डायामीटर या जो एरिया होता है जहां से रिफ्लेक्शन होती है उसको हम अपर्चर बोलते हैं। उसके बाद है principal focus. A point on the principal axis to which all the right light rays parallel to the principal axis converge after reflection in concave mirror. यहां पर देखो कि प्रिंसिपल फोकस ऐसा पॉइंट है जहां पर ये जो पैरेलल रेज होते हैं, ये देखो प्रिंसिपल एक्सिस के साथ जो पैरेलल रेज होते हैं वो मिरर को लगने के बाद एक जगह पर इकट्ठे हो जाते हैं।
तो बेटा ऐसा पॉइंट जहाँ पर प्रिंसिपल एक्सिस के साथ जो पैरेलल रेज जा रहे होते हैं, रिफ्लेक्शन के बाद जो है वो एक जगह पर इकट्ठे हो जाएं, फोकस हो जाएं। That is why हम इसको क्या बोलते हैं, प्रिंसिपल फोकस। अच्छा, कॉन्केव मिरर में क्या करेंगे, ये इकट्ठे हो जाएंगे, but in case of convex mirror parallel rays जो हैं वो मिरर को लगने के बाद तो डाइवर्ज होंगे, पर अगर हम उनको आगे ट्रेस करें तो फिर ऐसा लगेगा कि ये यहाँ पर इकट्ठे हो रहे हैं, यानी हकीकत में इकट्ठे होंगे नहीं, पर अपीयर टू कम फ्रॉम, ऐसा लगेगा कि यहाँ से ये आ रहे हैं। यानी in case of convex mirror the principal focus is a point on the principal axis to which all the reflected rays appears to come from. ये जो भी रिफ्लेक्टेड रेज है ना, ये हमें लगेगा कि इस पॉइंट से आ रहे हैं, ठीक है। इसी वजह से हम कॉनकेव मिरर का प्रिंसिपल फोकस जो है उसको हम रियल प्रिंसिपल फोकस बोलते हैं, क्योंकि वहाँ पर हकीकत में रोशनी फोकस होती है। और बेटा कॉन्वेक्स मिरर जो है उसके प्रिंसिपल फोकस को हम वर्चुअल फोकस भी बोलते हैं, क्योंकि वहाँ पर पैरेलल रेज एक्चुअली कन्वर्ज होते नहीं हैं, लग ऐसे रहा होता है कि यहाँ पर, अ, जो रोशनी है यहाँ से आ रही है, पर यहाँ से आ नहीं रही होती। दूसरा डिफरेंस ये देख लो कि हम, अ, ये जो कॉनकेव मिरर है इसको कन्वर्जिंग मिरर भी बोलते हैं, क्योंकि लाइट जो है यहाँ पर कन्वर्ज होती है, जबकि कॉन्वेक्स मिरर को हम डाइवर्जिंग मिरर बोलते हैं, क्योंकि लाइट यहाँ से डाइवर्ज होती है। कन्वर्जिंग जो चीज़ होती है उसकी फोकल लेंथ पॉजिटिव और डाइवर्जिंग की फोकल लेंथ नेगेटिव होती है, फिर भली वो लेंस हो या मिरर हो। तो बेटा ये छोटी-छोटी बातें या रूल्स जो हैं ये आप समझते जाओगे तो आगे जाकर प्रॉब्लम्स में और डायग्राम्स में आपको जो है वो काफ़ी हेल्प मिलने वाली है। समझ में आ गया? अब इसके बाद है फोकल लेंथ। प्रिंसिपल फोकस और फोकल लेंथ में फ़र्क है। The distance between principal focus and pole of the spherical mirror, ठीक है, ये जो फोकल, अ, अ, ये प्रिंसिपल फोकस और ये जो पोल होता है, ठीक है, इन दोनों के दरमियान में ये जो डिस्टेंस है इसको हम क्या बोलते हैं, फोकल लेंथ, ठीक है, इसको हम एफ से ज़ाहिर करते हैं। ठीक हो गया। उसके बाद क्या है, रियल इमेज। यहाँ पर यह भी ज़रूरी है कि हम रियल और वर्चुअल इमेज के दरमियान में डिफरेंस को समझें। तो बेटा रियल इमेज क्या होता है? Real image is formed when light rays from the object actually intersect each other after reflection or refraction.
मिरर को लगने के बाद अगर लाइट के रेज हकीकत में आपस में मिलें, इंटरसेक्ट करें, तो फिर वो रियल इमेज होता है। और रियल इमेज जो है वो इन्वर्टेड होता है और उसको हम स्क्रीन के ऊपर प्रोजेक्ट या बना सकते हैं। तो बेटा दो तीन बातें हैं। एक तो रियल इमेज जो है वो उसमें लाइट के रेज रिफ्लेक्शन के बाद मिलते हैं। दूसरा वो इन्वर्टेड होता है और हम उसको स्क्रीन पर प्रोजेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, जैसे आप यहाँ पर देखोगे कि ये जो राइट में है, ठीक है, राइट में ये एक ऑब्जेक्ट है, यहाँ से रेज आ रहे हैं और रिफ्लेक्शन के बाद ये रेज जो हैं ये हकीकत में ये देखो यहाँ पर मिल रहे हैं। तो अगर लाइट के एक्चुअल रेज आपस में इंटरसेक्शन करें तो हम उसको क्या बोलेंगे, रियल इमेज। और ये देखो स्क्रीन पर भी प्रोजेक्ट हो रहा है। जबकि जो वर्चुअल इमेज होता है, जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हो, तो ऑब्जेक्ट से जो रोशनी मिरर को लगती है, मिरर को लगने के बाद वो मिलती नहीं है। ये देखो दूर दूर जा रही है और हकीकत में ये कन्वर्ज नहीं हो रही, तो रियल रेज तो आपस में इंटरसेक्ट नहीं करते। इसकी वजह से हम इसको पीछे ट्रेस करते हैं और पीछे जाकर कहाँ पर इसको मिला देते हैं। तो अगर हमारी आंख इस प्लेन मिरर में देखेगी तो हमें यहाँ पर एक फ्लावर नज़र आएगा, पर आप ये देखो कि इस फ्लावर में से हकीकत में रोशनी आ नहीं रही, रोशनी तो यहाँ से मिरर को लगकर वापस आ गई है और आंख को लग रहा है कि रोशनी यहाँ से आ रही है। तो ऐसे इमेज जो हैं वो वर्चुअल इमेज होते हैं जो स्क्रीन पर प्रोजेक्ट ना कर सकें, और दूसरी बात कि जहाँ से हकीकत में रोशनी ना आ रही हो। तो वर्चुअल इमेज क्या है? Virtual image is formed when the light rays from the object don't actually intersect each other after reflection. Reflection के बाद हकीकत में रोशनी आपस में इंटरसेक्ट ना करे एंड ऐसा लगे कि वहाँ से रोशनी आ रही है। और तीसरी बात ये बेटा कि virtual image are always erect, ये सीधे होते हैं, and can not be projected on screen, और हम इनको स्क्रीन के ऊपर भी प्रोजेक्ट नहीं कर सकते। ठीक हो गया। अब इसके बाद हम ये देखेंगे कि जो इमेज बनेगा मिरर में उसके रूल्स क्या हैं। तो कुछ रेज को हम लेंगे जिनको हमें समझना पड़ेगा कि किस तरीके से ये मिरर को लगकर रिफ्लेक्ट करते हैं, ताकि आगे जाकर हमें रे डायग्राम्स में इमेज बनाते वक्त जो है वो मुश्किल ना हो।
तो बेटा सबसे पहला rule, a ray of light which run parallel to the principal axis, ऐसा रे जो प्रिंसिपल एक्सिस के साथ पैरेलल चलेगा, after reflection passes through the principal focus, तो वो रिफ्लेक्शन के बाद प्रिंसिपल फोकस में से गुजरेगा। अगर कॉनकेव मिरर है तो प्रिंसिपल फोकस में से गुजरेगा, और अगर कॉन्वेक्स मिरर है तो फिर प्रिंसिपल फोकस में से गुजरेगा तो नहीं, but appears to pass through the principal focus, पर हमें ऐसा लगेगा कि वो प्रिंसिपल फोकस में से गुजर रहा है। देखो ऐसे कि ये एक कॉनकेव मिरर है, ठीक है, और ये पैरेलल रे है, ये, ये वाला, ठीक है, ये थोड़ा सा आपको टेढ़ा नज़र आ रहा है, पर ये इसको आप पैरेलल समझो। तो ये जो पैरेलल रे लगेगा तो रिफ्लेक्शन के बाद ये देखो प्रिंसिपल एक्सिस में से क्रॉस कर रहा है। बेटा ये जो दरमियान वाली लाइन है ये नॉर्मल है, इसको इसलिए बनाया है कि according to laws of reflection incident angle और रिफ्लेक्टेड एंगल जो है वो बराबर होती हैं, और ये रे इधर लगकर फिर ऐसे आता है जैसे रिफ्लेक्शन के लॉज के अकॉर्डिंग ये डायग्राम हम समझ सकें। तो ये तो है नॉर्मल, ये इंसिडेंट और रिफ्लेक्टेड एंगल बराबर। तो इंसिडेंट रे है ये ए वाला, ये गया मिरर को लगा, क्योंकि ये पैरेलल था तो वापसी में ये प्रिंसिपल फोकस में से गुजरेगा अगर कॉनकेव मिरर है। अगर कॉन्वेक्स मिरर होता तो फिर ये जो पैरेलल रे है ना ए, ये लगने के बाद इसने डाइवर्ज हो जाना था, ये बी वाला डाइवर्ज हो रहा है, लेकिन डाइवर्ज भी इस तरीके से होगा कि अगर हम उसको आगे ट्रेस करें तो वो प्रिंसिपल फोकस में से गुजरे, ठीक है। तो कॉनकेव मिरर में एक्चुअली गुजरेगा प्रिंसिपल फोकस में से, और कॉन्वेक्स मिरर में से ऐसा लगेगा कि आ रहा है या गुजर रहा है, पर हकीकत में वो लगकर वापस आ जाएगा। ठीक हो गया। अब दूसरा रे जो है, a ray of light passing through the centre of curvature, ऐसा रे जो सेंटर ऑफ कर्वेचर में से गुजरे, तो कॉनकेव मिरर में ray of light going towards the centre of curvature, ठीक है, a ray of light passing through the center of curvature in concave mirror or a ray of light going towards the center of curvature in case of convex mirror reflected back along the same path। यानी ऐसा रे जो सेंटर ऑफ कर्वेचर में से गुजरेगा वो सेम पाथ पर रिफ्लेक्ट हो जाएगा, जैसे आप यहाँ पर देखोगे तो कॉनकेव मिरर है तो ये देखो ये सेंटर ऑफ कर्वेचर में से गुजरा तो मिरर को लगकर वापस सेम पाथ में आ गया। ठीक है, तो जो सी में से गुजरेगा वो डायरेक्टली सेम पाथ पर वापस आएगा। और अगर बेटा कॉन्वेक्स मिरर है तो यहाँ पर आप देखो, ये यहाँ पर सेंटर तो है नहीं, पर अगर इसको हम आगे लेकर जाते और आगे जाकर ये सी में से गुजरता तो फिर ये इसी पाथ पर वापस आ जाएगा। यानी अगर हम इस, इस तरीके से इसको मिरर के ऊपर, अ, मतलब शाइन करें कि इसकी डायरेक्शन आगे जाकर सी में से गुजर रही हो, तो फिर ये उसी पाथ पर रिफ्लेक्ट करेगा। सही हो गया। अब तीसरा रे देखते हैं। A ray of light passing through the principal focus, ऐसा रे जो प्रिंसिपल फोकस में से गुजरे तो फिर वो क्या करेगा, कॉनकेव मिरर में क्या हो जाएगा, मिरर को लगने के बाद पैरेलल हो जाएगा। जैसे आप यहाँ पर देखोगे कि ऐसा रे जो प्रिंसिपल फोकस में से गुजरेगा, ये देखो अब ये प्रिंसिपल फोकस में से गुजर रहा है तो मिरर को लगने के बाद ये पैरेलल हो जाएगा। ठीक है, पैरेलल हो गया। और अगर ये कॉन्वेक्स मिरर होता तो जो रे देखो प्रिंसिपल फोकस में से गुजर तो नहीं रहा, पर इसको अगर हम आगे लेकर जाएं तो ये प्रिंसिपल फोकस में से अपीयर टू पास ऐसे हो रहा है, तो फिर ऐसा रे जो है रिफ्लेक्शन के बाद पैरेलल हो जाएगा। तो बेटा सिंपल सा रूल है, जो पैरेलल था वो प्रिंसिपल एक्सिस में से गुजर रहा था, इसी को उल्टा कर लो, अब जो प्रिंसिपल फोकस में से गुजर कर जाएगा तो फिर वो वापस पैरेलल हो जाएगा। पहले हमने देखा था कि पैरेलल है तो प्रिंसिपल फोकस में से अपीयर टू पास होगा, पर अगर ये उल्टा करो बी से लेकर आओ, यानी अगर एफ से पास होता हुआ दिखाई दे तो लगने के बाद वो पैरेलल हो जाएगा। यानी रूल नंबर वन को ही आप अपोजिट कर लो। उसके बाद चौथा जो रे है, यानी ऐसा रे जो angle of incident, angle of incident of a ray at pole with principal axis is equal to the angle of reflected ray at the pole with principal axis. कोई रे पोल पर प्रिंसिपल एक्सिस के साथ जितनी एंगल बनाकर आएगा ना, तो फिर वो उतनी ही एंगल बनाकर वापस भी लौटेगा। ठीक है, ये पोल है और इंसिडेंट रे ये एंगल बनाकर आया पोल पर, तो फिर उसी एंगल के साथ वापस चला गया। इंसिडेंट एंगल और रिफ्लेक्टेड एंगल ये दोनों आपस में बराबर होंगी, क्योंकि ये लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन है, सिंपल सी बात। पर in case of, convex mirror है तो डायग्राम कुछ इस तरीके से बनेगा, यानी जितनी एंगल बनाकर आया उतनी ही एंगल बनाकर ये रिफ्लेक्ट होकर वापस चला जाएगा। Image formed by concave mirror.
Changing the position of the object from the concave mirror, different types of image can be formed. बेटा कॉनकेव मिरर के आगे अगर हम ऑब्जेक्ट की पोजीशन चेंज करते जाएं तो हमें डिफरेंट किस्म के इमेज बनेंगे, नेचर वाइज भी, साइज वाइज भी, वर्चुअल, इरेक्ट, इन्वर्टेड, सब किस्म के जो इमेजेस हैं ये कॉनकेव मिरर बनाता है। यानी different types of images are formed when the object is placed at different positions. तो हम ऑब्जेक्ट को डिफरेंट पोजीशन पर रखकर देखेंगे, यानी एट इन्फिनिटी भी रखेंगे, beyond the centre of curvature, centre of curvature से बाहर भी रखेंगे, एग्जैक्टली सेंटर ऑफ कर्वेचर के ऊपर भी रखेंगे, और फिर हम सेंटर ऑफ कर्वेचर और प्रिंसिपल फोकस के दरमियान में रखेंगे, और प्रिंसिपल फोकस के ऊपर रखेंगे, और फिर प्रिंसिपल फोकस के भी अंदर लेकर जाएंगे, यानी प्रिंसिपल फोकस और पोल के दरमियान में रखेंगे। तो इन सारी पोजीशंस को चेंज करने से जो नेचर होगी इमेज की कॉनकेव मिरर में वो भी चेंज होती जाएगी। तो अब इसके अंदर हम दो चीज़ें यूज़ करेंगे, एक हम फार्मूला यूज़ करेंगे और दूसरा हम रे डायग्राम यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं कि जो मिरर फार्मूला है और उसके अंदर जो प्लस माइनस यानी साइन कन्वेंशन है, इसको हमने कैसे यूज़ करना है। तो बेटा जो मिरर फार्मूला है ये बराबर होता है one upon F is equal to one upon P plus one upon Q. पहले तो इसको समझ लो, इसमें एफ जो है ये फोकल लेंथ है मिरर की, पी जो है ये है ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस, और क्यू जो है ये है इमेज डिस्टेंस। ठीक है, ये जो सारे डिस्टेंस हैं ये मिरर के पोल से मेजर होते हैं, पहली बात तो ये। और दूसरा इसमें ये तीनों चीज़ें प्लस भी हो सकती हैं, माइनस भी हो सकती हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम देखते हैं कि फोकल लेंथ को प्लस कब लेना है और माइनस कब लेना है। तो बेटा फोकल लेंथ प्लस हम तब लेंगे जब लेंस, लेंस तो नहीं, यहाँ पर मिरर है, तो अगर मिरर कन्वर्जिंग हो यानी कॉनकेव मिरर की फोकल लेंथ प्लस लेंगे, और जो डाइवर्जिंग मिरर यानी कॉन्वेक्स मिरर होगा उसकी फोकल लेंथ को हम माइनस लेंगे। उसके बाद आ जाता है ऑब्जेक्ट डिस्टेंस यानी पी। तो पी जो है वो प्लस हम तब लेंगे जब रियल ऑब्जेक्ट होगा और माइनस तब लेंगे जब वर्चुअल ऑब्जेक्ट होगा। बाकी बचा क्यू, तो क्यू जो है वो प्लस तब लेंगे जब रियल इमेज होगा और माइनस तब लेंगे जब वर्चुअल इमेज होगा। तो जब हम ये मिरर फार्मूला यूज़ करेंगे तो इसमें हमने एक तो निशानी का ख्याल करना है।
दूसरी बात बेटा ये कि जो चीज़ आप मालूम कर रहे हो, मिसाल के तौर पर आप इमेज मालूम कर रहे हो, तो इमेज जब आप मालूम कर रहे हो तो इमेज की साइन का तो आपको पता नहीं होगा ना। तो जिस चीज़ को आप मालूम कर रहे हो उसमें आपने साइन यूज़ नहीं करनी, यानी एज it फार्मूले वाला प्लस रखना है। यानी अगर आप फो-, फोकल लेंथ मालूम कर रहे हो तो आपको पता ही नहीं है कि डाइवर्जिंग है या कन्वर्जिंग है, कोई पता नहीं है ना, तो आपने यहाँ पर माइनस नहीं लगानी। एज it फार्मूले में यहाँ पर ये जो प्लस है ये ऑटोमेटिकली यहाँ पर अगर वो डाइवर्जिंग होगा तो माइनस आ जाएगा। तो जिस चीज़ को आप मालूम करने जा रहे हो उसकी साइन आपने पुट नहीं करनी, बाकी जो चीज़ें आपको मालूम हैं उनकी साइन आपने अगर माइनस है तो पुट करनी है, और फिर दूसरी चीज़ें जो सारी हैं प्लस माइनस यहाँ पर कन्वेंशन हमने याद कर ली है, और पुट करके हम रे डायाग्राम के साथ-साथ इस मिरर फार्मूले को भी यूज़ करेंगे to obtain the nature, size, real and invertness of the image. ठीक हो गया। तो इसमें अब हम सबसे पहले ये देखते हैं कि जब object is placed at infinity, अगर ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पर है तो फिर क्या होता है, a real image is formed at the principal focus. पहले ये रीड कर लो, फिर मैं आपको डायग्राम के ज़रिए भी और फार्मूले के भी ज़रिए भी इसको प्रूव करवाऊंगा। तो यहाँ पर पहले अपने दिमाग में ये पॉइंट बिठाओ कि जब ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पर होता है तो उसका इमेज रियल बनता है और प्रिंसिपल फोकस पर बनता है। The size of the image is much smaller, size बहुत छोटी होती है as compare to the object. ये मैं कॉनकेव यानी कन्वर्जिंग मिरर की बात कर रहा हूँ। तो इसमें हम बेटा मिरर फार्मूला भी यूज़ करेंगे और इसके अंदर हम रे डायाग्राम भी यूज़ करेंगे, जैसे कि मैंने आपको बताया। तो सबसे पहले हम इसका डायाग्राम देखते हैं, ठीक है। तो ये देखो, यहाँ पर ये जो ऑब्जेक्ट है ये मिरर से बहुत दूर है, यानी इन्फिनिटी पर है। अब इन्फिनिटी में यहाँ पर स्क्रीन पर बना तो नहीं सकता, लेकिन यहाँ पर मैंने आपको दिखाया है, ठीक है, ये इन्फिनिटी पर है। तो इन्फिनिटी की निशानी क्या है कि इन्फिनिटी वाले ऑब्जेक्ट में से जो रेज आते हैं वो पैरेलल आते हैं, वेव फ्रंट प्लेन हो जाते हैं, हाइजन प्रिंसिपल में पढ़ा था, ठीक है। तो ये लाइट के रेज जब पैरेलल आएंगे तो सिंपल सी बात है कि पैरेलल रेज जो हैं वो प्रिंसिपल फोकस में से गुजरते हैं। तो ये रे यहाँ से गुजरेगा और इसी तरीके से ये वाला जो रे है ये यहाँ से गुजरेगा। आई बात समझ में? ये जो डॉटेड लाइन है ये नॉर्मल है, मतलब ये हमारी हेल्प के लिए है कि जितनी एंगल ऑफ इंसिडेंट है उतनी ही एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन है। तो ये जो पैरेलल रेज है इस तरफ को क्यों आ रहा है, ये मैंने जानबूझ के नहीं बनाया, ये according to laws of reflection है कि मिरर के साथ इतनी एंगल बनाकर आया है तो इतनी ही एंगल बनाकर उसको वापस आना चाहिए।
तो समझने वाली बात यह है कि ये जो पैरेलल रेज होते हैं इन्फिनिटी वाले ऑब्जेक्ट से प्रिंसिपल फोकस पर आकर मिलते हैं, और यहाँ पर इमेज जो है, क्योंकि यहाँ पर रेज जो है इंटरसेक्ट करते हैं तो इमेज प्रिंसिपल फोकस पर बनेगा, बिल्कुल छोटा, छोटे को हम डिमिनिश्ड भी बोलते हैं, ठीक है। तो डायग्राम के हिसाब से तो हमने ये बात समझ ली। अब आते हैं हम मिरर फार्मूला पर, जो कि बराबर होता है one upon F is equal to one upon P plus one upon Q. तो बेटा कंडीशन क्या है कि ऑब्जेक्ट डिस्टेंस यानी पी ये इन्फिनिटी पर है, सही है, पी इन्फिनिटी के ऊपर है, यही कंडीशन है। अब अगर आप पी की वैल्यू ये वाली यहाँ पर पुट कर दो, ठीक है, यहाँ पर जब आप इसमें पुट करोगे वैल्यू तो ये बेटा हो जाएगा one upon F is equal to one upon infinity plus one upon Q, सही हो गया। अब वन अपान इन्फिनिटी तो ज़ीरो होता है, ठीक है, तो जब हम यहाँ पर ज़ीरो रखेंगे तो ये कुछ इस तरीके से हो जाएगा one upon F is equal to zero plus one upon Q, ये सेम। तो बेटा ज़ीरो तो ख़त्म हो जाएगा, अब क्यू क्रॉस मल्टीप्लिकेशन में इधर आ जाएगा और एफ जो है इधर आ जाएगा, तो फिर ये जो क्यू है ये एफ के बराबर होगा, एफ के सामने कुछ भी नहीं है तो मतलब प्लस एफ के बराबर होगा, ठीक है। तो क्यू जो है वो प्लस एफ के बराबर है। ये फाइनल आंसर के अंदर ही सब कुछ छुपा हुआ है। एक तो क्यू के सामने प्लस है, जिसका मतलब क्या है, रियल है, इमेज जो होगा वो रियल इमेज होगा, तो ये प्रूव हुआ। डायग्राम में देखो कैसे रियल है, क्योंकि हकीकत में असली रेज जो हैं वो आपस में मिले हैं, ठीक है। तो डायग्राम के हिसाब से भी और फार्मूले के हिसाब से भी सारी बातें समझते जाओ। इमेज जो है ये एफ पर बना है, ठीक है, तो ये देखो क्यू जो है वो एफ है, तो image is formed at principal focus. और दूसरा बात है कि इमेज छोटा है, छोटा क्यों है, क्योंकि इमेज ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस इन्फिनिटी था और इमेज का डिस्टेंस एफ है। तो अगर ऑब्जेक्ट के डिस्टेंस से इमेज का डिस्टेंस कम होगा ना तो फिर इमेज छोटा, अगर ज़्यादा होगा तो इमेज बड़ा, अगर बराबर होगा तो इमेज बराबर, ठीक है। तो बड़ा छोटा आपने पी और क्यू की साइज से मालूम करना है, ठीक हो गया। तो ये था हमारा पहला पॉइंट। उसके बाद दूसरा रे यानी दूसरा object, when object is placed behind the centre of curvature, जब ऑब्जेक्ट जो है वो सेंटर ऑफ कर्वेचर से थोड़ा बाहर होगा, ठीक है, थोड़ा बाहर हो, ज़्यादा बाहर हो, इन्फिनिटी से और सेंटर ऑफ कर्वेचर के दरमियान में हो, तो क्या होगा, तो क्या होगा, a real image is formed between the centre of curvature and focus.
रियल इमेज बनेगा सेंटर ऑफ कर्वेचर और प्रिंसिपल फोकस के दरमियान में। The size of the image smaller, size में छोटा होगा as compare to the object. इसको डायग्राम बनाकर मैं आपको दिखाता हूँ, फार्मूले के ज़रिए समझाता हूँ, ठीक है। तो इसमें दे-, बेटा वंस अगेन देखो कि ये फार्मूला हो गया, ये डायग्राम हो गया, ठीक है। तो पहले हम फार्मूले के हिसाब से कर लेते हैं कि ये फार्मूला तो है, आपको पता है। अब इसमें कंडीशन क्या है कि P जो है वो सेंटर ऑफ कर्वेचर से बाहर है, तो सेंटर ऑफ कर्वेचर बेटा होता है टू एफ पर, ठीक है। टू एफ को हम सेंटर ऑफ कर्वेचर बोलते हैं। तो टू एफ से ज़्यादा ले लो, फिर भली थ्री एफ ले लो, फोर एफ ले लो, फाइव एफ ले लो, इन्फिनिटी और टू एफ के दरमियान में तो हमने सपोज कर लिया कि फोर एफ है, ठीक है। तो अब फोर एफ की वैल्यू पुट करो, पी के बदले हमने फोर एफ रखा। अब इसको जब सॉल्व करेंगे तो ये वन अपान फोर एफ इधर आकर क्या हो जाएगा, माइनस, तो ये देखो वन अपान एफ, ये हो गया minus one upon four F, ठीक हो गया। और यहाँ पर इस तरफ ये बराबर वन अपान क्यू। अब इन दोनों की एलसीएम कितनी होगी, फोर एफ, जो हमने यहाँ पर ली। फोर एफ पर एफ का टेबल फोर टाइम्स, तो ये हो जाएगा फोर, और फोर एफ का फोर एफ पर टेबल वन, तो ये माइनस वन, और इधर क्या है वन अपान क्यू। तो बेटा यहाँ पर फोर माइनस वन क्या होगा, थ्री, तो यहाँ पर बचेगा थ्री अपान फोर एफ, ठीक है। तो थ्री अपान फोर एफ की जब हम क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो क्यू आ जाएगा इधर, तो क्यू इज इक्वल टू ये उधर चला जाएगा फोर एफ, और बेटा यहाँ पर जो तीन था वो आ जाएगा नीचे, तो Q is equal to four F upon three, ठीक है। या फोर अपान थ्री को जब हम डेसिमल में लिखेंगे तो ये हो जाएगा one point three three F. समझ में आ रहा है? अब यहाँ से आपने सारी बातें डिसाइड करनी है। एक तो प्लस है तो यानी कि रियल होगा, दूसरी बात जो है कि बनेगा कहाँ पर, फोर अपान थ्री एफ पर, यानी one point three three F पर। तो अब हम डिसाइड करते हैं कि छोटा है या बड़ा है। देखो P कहाँ पर था, फोर एफ पर, और Q कहाँ पर है, one point three three F पर। तो इमेज का जो डिस्टेंस है वो ऑब्जेक्ट के डिस्टेंस से तो कम है, यानी इमेज छोटा। P के हिसाब से देखा करो बस कि Q कम है या ज़्यादा है, तो यहाँ पर Q जो है वो P से कम है, तो इमेज साइज में छोटा, प्लस का मतलब है कि रियल बनेगा। और कहाँ पर बनेगा, ये देखो, ये जो है one point three three F, यानी वन एफ से ज़्यादा है और टू एफ से कम है।
तो ये जो वैल्यू है ना, ये कभी भी टू से ज़्यादा नहीं होगी और वन से कम नहीं होगी। यही वजह है कि हम इसको क्या बोलते हैं, between the centre of curvature यानी two F and focus. Focus यानी एफ और सेंटर ऑफ कर्वेचर यानी टू एफ, इनके दरमियान में ही बनेगा। ठीक है, अब हम इसको रे डायाग्राम के ज़रिए भी देख लेते हैं। तो बेटा रे डायाग्राम में क्या होगा कि ये जो ऑब्जेक्ट है ये आपने सी से बाहर रखा है, ठीक है। अब लाइट का एक रे पैरेलल गया और पैरेलल रे ने मिरर को लगने के बाद फोकस में से गुजरना होता है, तो ये ऐसे करके आ गया। दूसरा रे जो सेंटर ऑफ कर्वेचर में से गुजरा ये उसी लाइन पर वापस हो गया। अब ये जो दोनों रेज हैं ये इस जगह पर इंटरसेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। और ये जो पॉइंट है इंटरसेक्शन वाला ये इस प्रिंसिपल एक्सिस से नीचे है, तो नीचे का मतलब है कि इमेज जो है वो इन्वर्टेड बनेगा, क्योंकि हमें इस तरीके से वापस आना पड़ेगा इधर को, ठीक है। तो इमेज एक तो इन्वर्टेड बना, अब रियल इमेजेस इन्वर्टेड होते हैं, ठीक है। यहाँ पर ये जो प्लस माइनस है ये वर्चुअल और रियल को शो करती है, उल्टे सीधे को शो नहीं करती, ठीक है। तो अगर यहाँ पर प्लस होगा तो आप ऑटोमेटिकली समझोगे कि इमेज रियल है, और रियल है तो ऑटोमेटिकली वो इन्वर्टेड होगा। तो इमेज इन्वर्टेड है। दूसरा बेटा देखो रियल भी है, क्योंकि असली रेज आपस में मिले हैं, लगने के बाद ये देखो वापस आए हैं और रिफ्लेक्शन के बाद यहाँ पर मिले हैं, और ये देखो सी और एफ के दरमियान में मिले हैं। तो इमेज हमेशा सी यानी टू एफ और एफ के दरमियान में ही बनेगा। और देखो छोटा भी है, ये देखो ऑब्जेक्ट बड़ा दिखाई दे रहा है और इमेज छोटा है। तो डायग्राम हो या मिरर फार्मूला हो, ये जो, अ, प्रॉब्लम्स हैं बेटा ये गेम की तरह हैं, बहुत ही मज़ेदार हैं अगर आपको ये बातें समझ में आती हैं तो। चलो अब आगे चलते हैं। Number three, when the object is placed at the centre of curvature, यानी एग्जैक्टली अगर हम इसको टू एफ पर रख देते हैं, the real image is formed at the centre of curvature, तो फिर इमेज रियल बनेगा और सेंटर ऑफ कर्वेचर पर ही बनेगा, और size of the image is same as compare to the size of object, और साइज भी बराबर होगी। अब इसमें भी देख लो कि मिरर फार्मूला, रे डायाग्राम, सबसे पहले मिरर फार्मूला जो आपको बार-बार मैं बता रहा हूँ, और इसमें कंडीशन क्या है कि ऑब्जेक्ट सेंटर ऑफ कर्वेचर यानी टू एफ पर है। अब बेटा ये पुट करो, तो पुट करने के बाद ये देखो पी के बदले वन अपान टू एफ आ गया, ये वन अपान क्यू है। अब टू एफ को सिमिलरली इधर को लेकर आओगे माइनस हो जाएगा, तो one upon F minus one upon two F is equal to one upon Q हो जाएगा।
अब बेटा इन दोनों की हमने ले लेनी है एलसीएम, तो एलसीएम ले ली टू एफ, टू एफ पर एफ का टेबल टू मरतबा, टू एफ का टेबल वन मरतबा, तो ये हो जाएगा two minus one is equal to one upon Q. यहाँ पर बचेगा वन प्लस का और क्रॉस मल्टीप्लिकेशन में ये क्या हो जाएगा, क्यू इधर आ जाएगा और टू एफ जो है इधर आ जाएगा, तो ये Q is equal to two F. अगर आपको लग रहा है कि मैं थोड़ा जल्दी जल्दी जा रहा हूँ तो बेटा आप वीडियो को पॉज करके आराम के साथ समझ लिया करें और फिर इसको रीस्टार्ट कर लिया करें। ठीक हो गया। अब ये जो Q है ये प्लस है यानी रियल है, टू एफ है तो ये भी टू एफ था, तो देखो इमेज और ऑब्जेक्ट डिस्टेंस बराबर, तो फिर साइज़ भी बराबर, इमेज ना बड़ा है ना छोटा है, ठीक है। और बना भी कहाँ पर है, टू एफ यानी सेंटर ऑफ कर्वेचर पर ही बनेगा। तो इस लैंग्वेज को आप फाइनल क्यू के साथ जब कंपेयर करके देखोगे तो आपको सारी बातें समझ में आएंगी। अब डायग्राम को देख लेते हैं। ये देखो ऑब्जेक्ट जो है ये सी पर है, लाइट का एक रे पैरेलल है, रिफ्लेक्शन के बाद ये प्रिंसिपल फोकस में से गुजरेगा और आगे आएगा। दूसरा जो प्रिंसिपल फोकस में से गुजर कर आगे जाएगा, रिफ्लेक्शन के बाद पैरेलल होगा और ये दोनों यहाँ पर आकर मिलेंगे। प्रिंसिपल एक्सिस से नीचे हैं तो ये जो डॉटेड लाइन है ये इमेज बन गई। इमेज उल्टा है, इन्वर्टेड है, पर रियल है क्योंकि असली रेज आपस में मिल रहे हैं। और देखो एग्जैक्टली सी पर ही बना जहाँ पर ऑब्जेक्ट है बिल्कुल। Number four, when object is placed in between the centre of curvature and principal focus. अब हम ऑब्जेक्ट को सेंटर ऑफ कर्वेचर और प्रिंसिपल फोकस के दरमियान में रखेंगे तो फिर रियल इमेज बनेगा और behind the centre of curvature यानी टू एफ से बाहर बनेगा और इसकी जो साइज़ होगी ये छोटी होगी। देखें कैसे बेटा, ये आपके पास मिरर फार्मूला हो गया और ये आपके पास हो गया रे डायग्राम। ठीक है, अब पहले फार्मूले को देखते हैं जो one upon F is equal to one upon P plus one upon Q है। अब कंडीशन यहाँ पर क्या है बेटा कि जो पी है वो क्या है, ए, जो पी है वो टू एफ से छोटा है। ठीक है, क्योंकि आपने ऑब्जेक्ट को टू एफ और एफ के दरमियान में रखा है, तो पी जो है वो टू एफ से छोटा और एफ से बड़ा होना चाहिए, यानी वैल्यू एफ से बड़ी और टू एफ से छोटी होनी चाहिए। ठीक है, क्योंकि इमेज जो है वो सेंटर ऑफ कर्वेचर यानी टू एफ और फोकस के दरमियान में है। तो आप कोई भी वैल्यू यानी one point two F, one point three F, one point five F, one point nine F, two से छोटी वन से बड़ी, तो हमने एक दरमियान वाली वैल्यू ले ली थ्री बाई टू एफ। इसको डेसिमल में क्या बोलेंगे, वन पॉइंट फाइव एफ।
आप कोई भी वैल्यू ले सकते हो जो दो से छोटी और एक से बड़ी होगी। समझ में आया? अब इसको आप पुट करो तो यहाँ पर ये वन अपान एफ सेम बराबर सेम, ठीक है, और यहाँ पर बेटा हो गया वन अपान, ये नीचे क्या था थ्री एफ अपान टू, तो थ्री एफ अपान जो टू था ना यहाँ पर वो चला जाएगा ऊपर न्यूमिरेटर में, और प्लस ये वन अपान क्यू ये तो सेम है। ठीक हो गया। अब वंस अगेन ये वाला जो टर्म है इधर आकर माइनस करेगा तो माइनस में ये हो जाएगा two upon three F. LCM ले लो इसकी, तो एलसीएम आएगी थ्री एफ, थ्री एफ पर एफ का टेबल कितनी मरतबा जाएगा, तीन मरतबा, तो ये देखो थ्री माइनस सेम और थ्री एफ पर थ्री एफ का टेबल वन टाइम्स, तो ये टू सेम, ठीक है, वन अपान क्यू ये भी सेम। थ्री माइनस टू क्या होगा वन, यहाँ पर बचेगा वन प्लस वाला, और क्रॉस मल्टीप्लिकेशन में ये क्या हो जाएगा, ये क्यू इधर आ जाएगा, थ्री एफ इधर आ जाएगा, यानी Q is equal to plus three F हो जाएगा। ठीक है, समझ में आ रहा है? एल सी में एल सी एम है और तो कुछ भी नहीं है, तो आप वीडियो पास करके आराम से इसको समझ, समझना चाहते हैं तो भले आप वीडियो पास कर लें। ठीक है, अब यहाँ से आप देखो कि एक तो इमेज रियल है, ये देखो रियल है, प्लस में है मतलब रियल है। दूसरा बड़ा है, ये देखो ये 1.5 पर था, ये 3 पर है, तो डबल है, एग्जैक्टली डबल हो गया। ठीक है, तो अगर आप ऑब्जेक्ट को 1.5 एफ पर रखोगे तो इमेज आपको 3 एफ पर मिलेगा, डबल मिलेगा, रियल मिलेगा। ठीक है, डायाग्राम को भी देखते हैं तो यहाँ पर आप देखो कि आपने ऑब्जेक्ट को ये सी और एफ के दरमियान में रखना है, यानी टू एफ और एफ के जब दरमियान में रखना है तो लाइट का एक रे जो ऐसे करके जा रहा है। अब ये जो रे है ना, ये देखो ये सेंटर ऑफ कर्वेचर के अलांग है, तो ये जिस लाइन पर जाएगा ना उसी लाइन पर ये वापस आ जाएगा। ठीक है, क्योंकि सेंटर ऑफ कर्वेचर में से गुजरने वाला जो रे होता है वो सेम लाइन पर रिफ्लेक्ट करता है। अच्छा, जो दूसरा है ये पैरेलल है, तो ये प्रिंसिपल फोकस में से गुजरेगा रिफ्लेक्शन के बाद, और ये दोनों आगे जाकर यहाँ पर मीट करेंगे। प्रिंसिपल एक्सिस से नीचे है तो हमें डॉटेड लाइन नीचे की तरफ लेकर आनी पड़ेगी। इमेज रियल है क्योंकि लाइट हकीकत में आपस में मिल रही है। ठीक है, इमेज रियल है, यहाँ पर प्लस और यहाँ पर ये रेज को देख लो कि हकीकत में मिल रहे हैं। रियल है, इन्वर्टेड है और बड़ा है कि छोटा है, ये देखो बड़ा है, ये ऑब्जेक्ट के हिसाब से देखो डायग्राम में क्या शो हो रहा है, बड़ा है, और ये देखो वैल्यू में भी बड़ा है, ये 1.5 है, ये थ्री एफ है, तो अप्रॉक्सीमेटली ये डबल हो जाएगा। ठीक है, और थ्री एफ पर बनेगा अगर ये वैल्यू है। लेकिन अगर कोई और वैल्यू है जो एफ और टू एफ के दरमियान वाली है तो आगे पीछे भी हो सकता है, लेकिन हमेशा सी से बाहर होगा, यानी टू एफ के बियॉन्ड होगा, टू एफ से तो बड़ा ही होगा।
सही है बेटा। पॉइंट नंबर फाइव, ठीक है, when object is placed at focus, अगर हम एग्जैक्टली एफ पर रख दें तो फिर रियल इमेज बनेगा और इन्फिनिटी पर बनेगा। ठीक है, अब इन्फिनिटी पर बनेगा तो बहुत बड़ा भी बनेगा। देखते हैं कैसे। फार्मूला हो गया, डायग्राम हो गया, पहले हमने फार्मूले को लगा लिया। कंडीशन क्या है, पी, पी कहाँ पर है, एफ पर है, ये कंडीशन है। पुट करो भाई, one upon F is equal to one upon F plus one upon Q, उधर जाकर ये हो जाएगा माइनस में, तो ये देखो हमने बेटा माइनस लिख दिया। अब एलसीएम ले लो, तो यहाँ पर ये जो एलसीएम है, एलसीएम लेने की भी क्या ज़रूरत है, ये हो जाएगा, अ, ज़ीरो हो जाएगा, one upon F minus one upon F zero हो गया, तो फिर ये क्यू इधर चला जाएगा, ये देखो क्यू क्रॉस मल्टीप्लिकेशन में इधर आया और ज़ीरो इधर आ जाएगा, तो ये, ये जो वन अपान ज़ीरो है ये क्या हो जाएगा, इन्फिनिटी। ठीक है, तो ये देखो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करके क्यू इधर आ गया और ज़ीरो नीचे आ गया और वन अपान ज़ीरो जो है वो इन्फिनिटी, तो इमेज इन्फिनिटी पर होगा। इन्फिनिटी के सामने क्या है, प्लस है, तो रियल तो होगा पर इन्फिनिटी पर होगा। और देखो ऑब्जेक्ट एफ पर था और इमेज इन्फिनिटी पर है, यानी ऑब्जेक्ट के मुकाबले में इमेज का डिस्टेंस बहुत ज़्यादा है। ठीक है, तो डायग्राम अगर हम इसका बेटा देख लें तो ये देखो पहले तो ऑब्जेक्ट जो है वो ये इन्फिनिटी पर है, ठीक है, और यहाँ से हम दो रेज जो हैं वो लेकर जा रहे हैं, एक जो along the centre of curvature, ये जिस लाइन पर जाएगा उसी लाइन पर रिफ्लेक्ट होकर वापस आएगा, और दूसरा जो है पैरेलल जो प्रिंसिपल फोकस में से गुजरना चाहिए। अब ये जो दोनों रेज हैं आगे जो जा रहे हैं तो ये देखो ये पैरेलल जा रहे हैं, ये दोनों आपस में पैरेलल हैं, और आपको पता है पैरेलल, पैरेलल रेज तो मिलते ही नहीं हैं। यहाँ आप ऐसे बोलो कि बहुत दूर जाकर मिलेंगे, तो जब ये दूर जाकर मिलेंगे तो इमेज भी तो दूर ही बनेगा, तो इमेज इसलिए इन्फिनिटी पर बनेगा। पर क्योंकि ये असली रेज ही आगे जाकर मिल जाएंगे तो इमेज रियल होगा और बड़ा होगा क्योंकि दूर जाकर बनेगा। तो डायग्राम के हिसाब से भी आपने इसको समझ लिया। अब फाइनली हम देखते हैं कि जब हम ऑब्जेक्ट को प्रिंसिपल फोकस के भी अंदर रख दें, यानी पोल और प्रिंसिपल फोकस के अंदर रखें, तो बेटा ये पहली पोजीशन होगी जब ऑब्जेक्ट जो है, सॉरी इमेज जो है वो वर्चुअल बनेगा, और वर्चुअल इमेज सीधे होते हैं तो अब सीधा भी बनेगा और साइज में बड़ा भी होगा। अब इस बात को कैसे समझें, तो ये देखो फार्मूला भी हो गया, डायग्राम भी हो गया। पहले हम फार्मूले के हिसाब से देख लेते हैं। तो फार्मूला तो बेटा ये सेम हो गया। कंडीशन क्या है, कंडीशन है बेटा ये, ये देखो कि भाई P को F से छोटा होना चाहिए, फिर भाई F बाई टू कर दो, F बाई थ्री कर दो, F बाई फोर कर दो।
यानी वन एफ से वैल्यू कम होनी चाहिए। ये ना हो कि वन पॉइंट वन एफ हो या टू एफ हो। यहाँ आप अगर फ्रैक्शन में इसको ऐसे नहीं लिख देना four by three, four by three तो वन पॉइंट थ्री थ्री होगा, यानी ऊपर छोटा नीचे बड़ा नंबर होना चाहिए। तो फिर भली मैंने एफ बाई टू लिखा है, आप एफ बाई थ्री भी लिख सकते हैं, थ्री बाई फोर एफ भी लिख सकते हैं, सही है, यानी एफ से कम होना चाहिए। और दूसरी बेटा यहाँ पर ये बात है, चलो ठीक है, अब इसको ये पुट करो पहले। तो आपने क्या किया बेटा, वन अपान एफ, ये यहाँ पर क्या हो जाना था एफ बाई टू, और बेटा टू जो है वो यहाँ पर ऊपर आ गया, प्लस वन अपान क्यू यहाँ पर आ गया। अब ये यहाँ पर जैसे हमेशा हम करते आ रहे हैं कि इधर आकर माइनस हो जाएगा, तो ये माइनस हो गया। एलसीएम में आप इसकी बना लोगे एफ, और एफ का टेबल एफ पर वन, तो ये one minus same two same, ठीक है, इसका भी एक मरतबा टेबल जाएगा, बराबर is equal to one upon Q. अब ये देखो वन में से माइनस दो होंगे तो क्या बचेगा, माइनस वन। तो यहाँ पर है क्योंकि माइनस वन, तो जब आप क्रॉस मल्टीप्लिकेशन में करोगे तो ये इधर आकर क्या हो जाएगा, माइनस क्यू, ठीक है, ये इस तरफ आकर माइनस वन है ना, तो क्या होगा बेटा यहाँ पर minus one upon F is equal to one upon Q, यहाँ ऐसे समझ लो, तो ये क्या हो जाएगा माइनस क्यू, ठीक है। यहाँ माइनस को आप इस तरफ लेकर जाते हो, एफ को आप इधर लेकर आते जाते हो, तो ये क्या हो जाएगा Q is equal to minus F, minus Q is equal to F, या Q is equal to Q उस तरफ जाकर प्लस हो जाएगा और फिर एफ माइनस हो जाएगा। तो अब यहाँ पर देखो कि Q is equal to minus F, minus का मतलब है एक तो इमेज वर्चुअल है, माइनस आ गई वर्चुअल है, और वर्चुअल सीधे होते हैं, ये माइनस सीधे को नहीं शो करता, यहाँ पर जो माइनस है वो वर्चुअल या रियल को शो करता है, प्लस रियल को, माइनस जो है वो वर्चुअल को। अब यहाँ पर देखो कि ऑब्जेक्ट जो था वो एफ बाई टू पर था और इमेज एफ पर है, तो इमेज की साइज़ बड़ी होगी, डबल होगी। ये देखो एफ बाई टू का एफ क्या होता है, डबल, ठीक है, तो यहाँ पर भी ये डबल हो जाएगा, पर वर्चुअल वाला डबल होगा। तो यहाँ पर हमने सीखा कि कॉनकेव मिरर जो है वो दो डबल बनाता है, एक जो यहाँ पर जब ऑब्जेक्ट एफ बाई टू पर हो तो इमेज माइनस एफ पर बनता है, ये भी डबल हो गया। और दूसरा हमने पहले देखा था जब हमने कहाँ पर रखा था बेटा, वन पॉइंट फाइव एफ पर, जब आपने वन पॉइंट फाइव एफ पर रखा था थ्री बाई टू एफ पर, तो फिर कहाँ पर बना था, थ्री एफ पर बना था, और वो रियल वाला डबल था, ये वर्चुअल वाला डबल है।
डायग्राम के हिसाब से अगर हम देखें तो ये देखो कि आपने प्रिंसिपल फोकस से भी अंदर रखा हुआ है, ठीक है। तो एक लाइन तो आप along the centre of curvature ले गए और इसी लाइन पर ये रिफ्लेक्ट होकर यहाँ से गुजरा, और दूसरा जितनी एंगल पोल के साथ ये रे बनाकर जाएगा उतनी ही एंगल बनाकर ये वापस आएगा। तो देखो चारों रूल्स को हम कहीं ना कहीं मिक्स करके यूज़ कर रहे हैं। इमेज बनाने के लिए आपने कोई भी दो रेज जो हैं वो आपस में मिलाने होते हैं। पर यहाँ पर देखने से क्या लग रहा है कि ये जो दोनों रेज हैं रिफ्लेक्शन के बाद एक दूसरे से दूर होते जा रहे हैं, गैप जो है इनका बढ़ता जा रहा है। तो हकीकत में तो बेटा ये मिलेंगे ही नहीं, तो रियल इंटरसेक्शन तो नहीं होगी। इसलिए हम इनको पीछे जाकर जो है, पीछे जाकर क्योंकि ये क्लोज होते जाएंगे तो यहाँ पर इसकी वर्चुअल इंटरसेक्शन करेंगे। सामने से जो आंख देखेगी ना उसको रियल रेज तो इंटरसेक्ट नहीं करेंगे, तो आंख ऐसे देखेगी कि ये जो रेज हैं यहाँ से आ रहे हैं, सही है। तो इस वजह से इमेज जो है वो यहाँ पर बनेगा, क्योंकि प्रिंसिपल एक्सिस से ऊपर है तो इरेक्ट बनेगा, और क्योंकि हकीकत में रेज यहाँ से नहीं आ रहे इसलिए ये वर्चुअल भी बनेगा। तो देख लो वर्चुअल क्यों और इरेक्ट क्यों, और देखो बड़ा है क्योंकि ये देखो ये, ये यहाँ पर छोटा है और इमेज इसका बड़ा है। तो याद रख लो प्रिंसिपल फोकस के जब हम अंदर रखते हैं तो इमेज हमेशा बड़ा होता है, वर्चुअल होता है, सीधा होता है, ठीक है। ये सारी बातें सिर्फ ये एक कंडीशन है जब ये कॉनकेव मिरर जो है कन्वर्जिंग मिरर ये वर्चुअल इमेज बनाता है। अदरवाइज जितनी भी कंडीशंस हैं जब हम ऑब्जेक्ट को एफ से बाहर रखते हैं तो इमेज क्या बनता था, रियल बनता था। अच्छा बेटा, अब हम फाइनली देखते हैं कि कॉन्वेक्स मिरर जो है ये किस किस्म का इमेज बनाएगा, ठीक है। Image formation by convex mirror. अब बेटा कॉन्वेक्स मिरर का जो इमेज होता है वो बिल्कुल सिंपल है, क्योंकि the image formed by convex mirror is always virtual, हमेशा वर्चुअल होगा, और वर्चुअल होगा तो सीधा भी होगा। Whatever the position of object may be, object आप कहीं पर भी रख लो, इमेज हमेशा वर्चुअल होगा, सीधा होगा, और याद कर लो छोटा भी होगा, छोटा होगा, और हमेशा फोकल लेंथ के अंदर भी बनेगा, फोकल लेंथ के अंदर बनेगा, ठीक है। In this section let us look at the types of the image formed by the convex mirror. देखते हैं कैसे।
तो एक केस हम ले लेते हैं when the object is placed at infinity, जब हम ऑब्जेक्ट को इन्फिनिटी पर रखेंगे तो बेटा सिर्फ इस कंडीशन में जो इमेज है वो वर्चुअल और प्रिंसिपल फोकस पर तो बनेगा, ठीक है, और इसका जो इमेज होगा ये प्रिंसिपल फोकस पर बनेगा और ये छोटा बनेगा, ठीक है। अब यहाँ पर भी हम फार्मूला और डायग्राम को यूज़ कर लेते हैं, और यहाँ पर जो फार्मूला है one upon F is equal to one upon P plus one upon Q हो गया। और बेटा रे डायग्राम जो है, कंडीशन हमारी क्या है, कंडीशन है हमारी कि ऑब्जेक्ट है इन्फिनिटी पर। अब यहाँ पर पुट करने से पहले ये देख लो, क्योंकि ये डाइवर्जिंग मिरर है, कॉन्वेक्स मिरर है ना, तो फोकल लेंथ में भी हम क्या करेंगे, माइनस यूज़ करेंगे यहाँ पर भी, ठीक है। तो यहाँ पर माइनस यूज़ करो, यहाँ पर आप पुट कर दो इन्फिनिटी अकॉर्डिंग टू कंडीशन, तो ये क्या हो जाएगा, minus one upon F is equal to one upon infinity plus one upon Q. सही हो गया, समझ में आ रहा है। अब वन अपान इन्फिनिटी तो हो जाएगा ज़ीरो, ठीक है। तो फिर जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा minus one upon F is equal to one upon infinity plus one upon Q, ये सेम ही रख दिया। अब इसके बाद क्या हो जाएगा कि Q is equal to minus F, क्योंकि बेटा ये जो है ये हो जाएगा ज़ीरो, तो Q is equal to cross multiplication में माइनस एफ, ठीक है। तो माइनस का मतलब क्या है, वर्चुअल, एफ का मतलब है कि प्रिंसिपल फोकस पर बन रहा है, और P जो है वो इन्फिनिटी पर था, तो इन्फिनिटी पर ऑब्जेक्ट की साइज़ ज़्यादा थी और ये क्योंकि इन्फिनिटी से कम है तो इमेज जो है बेटा वो छोटा भी बनेगा। अब इस केस को मैंने थोड़ा डिफरेंट क्यों लिया है, क्योंकि सिर्फ ये एक केस है जहाँ पर इमेज जो है वो प्रिंसिपल फोकस पर बन रहा है, अदरवाइज इमेज हमेशा प्रिंसिपल फोकस के भी अंदर बनेगा, यानी विद इन एफ, यानी क्यू की वैल्यू हमेशा फोकल लेंथ से छोटी होगी, 0.9, 0.99, ठीक है। तो जो कॉन्वेक्स मिरर इमेज बनाता है ना, इन्फिनिटी पर वो एफ पर बनता है, और इन्फिनिटी के अलावा कोई भी और केस होगा तो वहाँ पर एफ से भी कम होगा, ठीक है। अब इसको डायग्राम के ज़रिए भी अगर आप देखते हो तो ये देखो कि ये इन्फिनिटी से जो रेज आएंगे वो पैरेलल आएंगे, और पैरेलल रेज जो हैं वो डाइवर्ज होंगे, इस तरीके से डाइवर्ज होंगे कि अगर इनको आगे लेकर जाया जाए तो ये प्रिंसिपल फोकस पर आ जाए, ठीक है, ये भी और ये भी, ठीक है। तो सारे रेज जो हैं ये प्रिंसिपल फोकस से अपीयर टू कम फ्राम हो रहे हैं, सही है। तो अब क्योंकि पीछे जाकर तो डाइवर्ज हो रहे हैं रेज, तो पीछे तो इमेज बनेगा नहीं, तो इसलिए यहाँ पर इमेज बनेगा, ठीक है। और ये देखो बिल्कुल ही डिमिनिश्ड पॉइंट साइज इमेज बनेगा, क्योंकि ये पॉइंट ना प्रिंसिपल, अ, से ऊपर है और ना ये नीचे है, तो पॉइंट साइज इमेज बनेगा और प्रिंसिपल फोकस पर बनेगा, और क्योंकि ये वर्चुअल बनेगा, बिहाइंड द मिरर बनेगा, ये सारी बातें।
समझ में आ गया? इसके बाद अब हम एक और केस को देख लेते हैं, when the object is placed at a finite distance from the mirror. जब डिस्टेंस से फाइनाइट, मतलब मिरर से फाइनाइट डिस्टेंस पर हैं, एफ पर, टू एफ पर, थ्री एफ पर, ये मैटर नहीं करता, क्योंकि बेटा अब जो सारे इमेज हैं एक ही किस्म के बनेंगे। फिर आप सेंटर ऑफ कर्वेचर से अंदर रखो, बाहर रखो, एफ पर रखो, एफ के अंदर रखो, ठीक है। तो हमने जर्नली यूज़ कर लिया एट फाइनाइट डिस्टेंस, ठीक है। तो मिरर फार्मूला आप यूज़ करोगे और हमेशा की तरह डे रे डायग्राम भी यूज़ करोगे, ठीक है। अब यहाँ पर मिरर फार्मूला है one upon F is equal to one upon P plus one upon Q, ठीक है। अब कंडीशन क्या है कि फाइनाइट डिस्टेंस, ठीक है। कुछ भी रख लो, two F, three F, four F, भली आप एफ रखो, भली आप एफ बाई टू रखो, कोई भी डिस्टेंस, ठीक है। तो हमने सपोज करो कि थ्री एफ रख लिया। अब थ्री एफ रखने के बाद अब इसकी वैल्यू आपने पुट करनी है फार्मूले में। तो क्योंकि मिरर जो है वो डाइवर्जिंग है तो minus one upon F, one upon three F plus one upon Q. बेटा सॉल्व करोगे, इसको इस तरफ लेकर आओगे तो ये हो जाएगा माइनस वन अपान एफ और ये भी हो जाएगा minus one upon three F is equal to one upon Q, ठीक है। एलसीएम लोगे, कितनी होगी बेटा एलसीएम, थ्री एफ, तो थ्री एफ का एफ पर टेबल, एफ का टेबल कितनी मरतबा जाएगा, तीन मरतबा, तो ये हो जाएगा माइनस थ्री, ये माइनस जो है दरमियान वाली सेम, और थ्री एफ का थ्री एफ पर टेबल वंस मरतबा जाएगा, तो ये हो जाएगा बेटा माइनस वन, ठीक है। माइनस थ्री माइनस वन कितना हो जाएगा, माइनस फोर, तो हो जाएगा minus four upon three F is equal to one upon बेटा क्यू। अब क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करोगे तो ये क्यू जो है ये बराबर हो जाएगा माइनस थ्री एफ ऊपर चला जाएगा और फोर बेटा नीचे आ जाएगा, ठीक है। तो minus three upon four F, जिसको जब हम सॉल्व करेंगे तो डेसिमल में इसकी वैल्यू निकलेगी zero point seven five F. अब देखो ये जो फाइनल क्यू की वैल्यू हमें मिलती है यही काम वाली होती है और इसके अंदर एक एक चीज़ जो है वो बहुत काम की है। तो माइनस का मतलब क्या है, वर्चुअल, सही है। और zero point seven five F इसका मतलब है फोकल लेंथ के अंदर, यानी इसका जो कोफिशिएंट है ये एक से भी कम है ना, तो विद इन फोकल लेंथ हुआ। और दूसरा देखो ऑब्जेक्ट से कम है तो साइज में छोटा भी होगा, ठीक है। आप भली इसको डायग्राम में देख लो कि आपने ऑब्जेक्ट को क्या किया है, फाइनाइट डिस्टेंस पर रखा है, ठीक है। अब यहाँ से हम दो रेज जो हैं वो यूज़ करते हैं, एक रेज ऐसे करके गया, ठीक है। अब इस रेज को हम क्या करते हैं कि इस तरीके से डाइवर्ज करेंगे कि आगे जाकर ये प्रिंसिपल फोकस में से गुजरे, ठीक है।
इसको थोड़ा सा बेटा ये टेढ़ा बन गया है, ये पैरेलल रेज है और पैरेलल रेज जो होता है वो प्रिंसिपल फोकस में से गुजरता है और रिफ्लेक्शन के बाद ये इस तरीके से डाइवर्ज होगा। दूसरा जो ये देखो सेंटर ऑफ कर्वेचर में से गुजर रहा है, ठीक है, तो ये सीधा ही चला जाएगा। तो ये दोनों यहाँ से होगा तो रिफ्लेक्ट, रिफ्लेक्ट होकर वापस आ जाएगा, पर अगर हम इसको आगे लेकर जाएं तो ये सी से गुजरेगा या ऐसे लगेगा कि यहाँ से गुजर रहा है, तो इन दोनों की नकली इंटरसेक्शन यहाँ पर हो जाएगी, वो इस पॉइंट पर। तो ये पॉइंट प्रिंसिपल फोकस से अंदर है और प्रिंसिपल एक्सिस से थोड़ा ऊपर है, तो इमेज सीधा बनेगा और ये देखो वर्चुअल बनेगा क्योंकि असली रेज तो लगकर वापस आ गए और यहाँ पर नकली या वर्चुअल इंटरसेक्शन हुई है और इमेज है भी छोटा, यहाँ पर ये देखो ये बड़ा दिखाई दे रहा है और ये छोटा है, ठीक है। तो इसका जो इमेज होता है किसका बेटा, कॉन्वेक्स मिरर का या डाइवर्जिंग मिरर का, ये हमेशा फोकल लेंथ के अंदर होता है या सिर्फ एक कंडीशन पर प्रिंसिपल फोकस पर होता है जब ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पर हो। बाकी सारी कंडीशन में प्रिंसिपल फोकस के अंदर होगा, छोटा होगा, वर्चुअल होगा और सीधा होगा, whatever the position of object may be.